Good morning to all. Today I am going to explain chapter 5 class 12th biology principles of inheritance and variation. ठीक है, ये हमारा नया चैप्टर है जिसको हम लोग आज स्टडी करेंगे। ठीक है, तो इसमें हम लोग देखेंगे inheritance और वेरिएशंस क्या होता है। ठीक है, यह जो होता है बेसिकली जेनेटिक्स, जो कि बायोलॉजी का एक ब्रांच है, जिस, जिसका पार्ट है, जिस, जिसके अंतर्गत हम लोग inheritance क्या है, वेरिएशन क्या है, उसके प्रिंसिपल्स क्या है, उसके बारे में डीपली स्टडी करेंगे। ठीक है, तो फर्स्ट हम देखेंगे इसका introduction. ठीक, branch of biology that deal with the study of genes, genetic variation and heredity is known as genetics. ठीक, जेनेटिक्स जो होता है बायोलॉजी का एक ब्रांच होता है जिसके अंतर्गत हम लोग जीन के बारे में, जेनेटिक वेरिएशन के बारे में और हेरिडिटी के बारे में स्टडी करते हैं। ठीक है, कि जो है आपका one generation to next generation किस प्रकार से हमारे जो ट्रेट्स होते हैं, ठीक है, वह कैसे ट्रांसफ़र होते हैं। ठीक है, हेरिडिटी जो है आपका किस प्रकार से जो होता है एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी में जो होता है वह ट्रेट को ले जाता है। ठीक, जेनेटिक्स में हम देखते हैं कि जब, जब कोई एलिफेंट जो रहता है उसका जो बेबी बर्थ होता है तो वह जो होता है वह जो अदर एनिमल्स के जैसे बिल्कुल भी नहीं होते हैं, सेम जो आइडेंटिकल होते हैं। या प्लांट्स में भी देख सकते हैं कि कोई मैंगो का सीड्स है, वह अगर मैंगो प्लांट्स बनेगा तो जो है वह अपने पेरेंट्स के समान ही जो होता है आइडेंटिकल होता है। ठीक है, इसमें क्या होता है जेनेटिक जो inheritance है वह जो है आपका one generation to next generation जो है आपका ट्रांसफ़र होता है। ठीक है, जिसमें कुछ वेरिएशंस भी होते हैं। ठीक है, चाहे वह फिनोटाइप हो व जीनोटाइप हो। ठीक, तो हम लोग देखते हैं इसमें inheritance क्या होता है। ठीक, हम लोग जेनेटिक्स देख लिए जिसके अंतर्गत हम जीन, जेनेटिक वेरिएशन और हेरिडिटी के बारे में स्टडी करते हैं, उसको डील करते हैं, that is branch of biology. ठीक, inheritance क्या होता है? The process by which character are passed on from parent to progeny. तो inheritance जो होता है वह प्रोसेस होती है जिसके अंतर्गत जो है हमारा कैरेक्टर्स है, कैरेक्टर, कैरेक्टर्स को जो है या ट्रेट्स को जो है आपका पेरेंट्स से प्रोजेनी में जो होता है पास आउट किया जाता है। मतलब एक जनरेशन से जो होता है पेरेंट्स वाले जनरेशन से प्रोजेनी वाले जनरेशन में जो कैरेक्टर की को जो है आपका पास करने की जो प्रोसेस होती है, ट्रांसफ़र करने की जो प्रोसेस होती है, that is a inheritance. ठीक, वेरिएशन देखते हैं। वेरिएशन क्या होता है? It is the degree by which progeny differ from the parents. Degree, it is, यह वह डिग्री है जिसमें क्या होता है, प्रोजेनी डिफर फ्रॉम पेरेंट्स। जो प्रोजेनी वन जनरेशन के बाद जो प्रोजेनी आता है वो जो है आपका पेरेंट्स से जो क्या होता है उसमें डिफरेंस होता है या फिर विभिन्नता पाई जाती है, ठीक है। वह मॉर्फोलॉजिकल हो गया या फिर आपका जीनो जीनो जीनोटाइपिकल हो गया, ठीक है। दोनों प्रकार से जो आपका उसमें जो डिफ्रेंशिएट या फिर उसमें जो विभिन्नता पाया जाएगा, ठीक है, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, वेरिएशन, मतलब वेरिएट वेरिए वेरिएंट हो जाना, ठीक है। प्रोजेनी से पेरेंट क्या हो, वेरिएंट हो जाना, अलग हो जाना, दैट इज अ वेरिएशन, ठीक। जैसे एग्जाम्पल में हम देख सकते हैं वेरिएशन, ठीक, बहुत सारे एनिमल्स में, प्लांट्स में, किसमें किस, किस प्रकार से उसमें कुछ ना कुछ जो है वेरिएशंस आते हैं, ठीक है। जो पेरेंट्स और प्रोजेनी रहते हैं उसमें क्या होते हैं, वेरिएशन दिखाई देते हैं। अब टर्मिनोलॉजीज हैं कुछ जेनेटिक्स के अंतर्गत जिसको हम लोग देखेंगे, ठीक है, कि ये टर्मिनोलॉजीज के उसके क्या है, मीनिंग्स क्या क्या हैं, ठीक। सबसे पहले देखेंगे genetics. It is the branch of life science that deals with the study of heredity and variation. तो जेनेटिक्स का मतलब क्या होता है, ठीक है, तो जेनेटिक्स जो होता है आपका लाइफ साइंस का एक ब्रांच होता है जिसके अंतर्गत हम लोग हेरिडिटी और वेरिएशंस की स्टडी करते हैं या फिर उसको डील करते हैं, दैट इज जेनेटिक्स. क्या को, हेरिडिटी या वंशागति, वेरिएशन या फिर विभिन्नता, ठीक है, वंशागति या फिर विभिन्नता या हेरिडिटी या वेरिएशन का स्टडी करते हैं, ठीक। हेरिडिटी क्या होता है? It is transmission of character from parents to their offspring. Heredity वंशागति, इसके अंतर्गत क्या होता है, जो कैरेक्टर्स हैं, जो ट्रेट्स है, उसको पेरेंट्स से लेकर ऑफ स्प्रिंग में जो है आपको ट्रांसफ़र या फिर ट्रांसमिशन किया जाता है कैरेक्टर को, वही को उसी को हम लोग क्या बोलेंगे, हेरिडिटी, ठीक है। मतलब एक वंश से दूसरे वंश में जो होता है उसको स्थानांतरण करना या फिर ट्रांसमिशन करना, दैट इज हेरिडिटी, ठीक। वेरिएशन, वेरिएशन मतलब विभिन्नता। It is the difference among offspring and with their parents. यह जो होता है डिफरेंस होता है वेरिएशन में क्या है, पेरेंट्स और ऑफ स्प्रिंग, जो पेरेंट्स जनरेशन है और उसके जो ऑफ स्प्रिंग है उसमें जो डिफरेंसेस आएँगे वही क्या कहलाएँगे, वेरिएशन, चाहे वह मॉर्फोलॉजिकल आए चाहे जीनोटाइपिकली, ठीक। हेरेड हेरेडिटरी वेरिएशंस, वंशानु वंशागति वेरिएशंस क्या है, विभिन्नताएँ क्या है। It this are genetically and inheritance. Hereditary variations के अंतर्गत क्या होते हैं आपका, it it this are genetic genetical and inheritance, ठीक।
यह क्या होते हैं? जेनेटिकल इनहेरिटेबल होते हैं, that is the hereditary variations. Environmental variations क्या क्या हैं? This are acquired and non inheritance. यह जो होते हैं एक्वायर्ड होते हैं, मतलब उपार्जित बोल सकते हैं इसको हिंदी में हम लोग, एक्वायर्ड या फिर नॉन इनहेरिटेबल, जो है कि आपका केवल इन्वायरमेंटल वेरिए इन्वायरमेंटल इन्वायरमेंट के कारण जो आपको उसमें वेरिएशन आते हैं, ठीक है, अपने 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 आसपास के माहौल या फिर इन्वायरमेंट के कारण जो उसमें चेंजेस आते हैं, that is the environmental variation. लेकिन जो हेरिडिटरी वेरिएशन था वो क्या जेनेटिक रूप से उसमें जो होता है आपका जो ट्रेट है वो ट्रांसफ़र होते हैं, दैट इज़ हेरिडिटरी वेरिएशंस। और इन्वायरमेंटल वेरिएशन जो कि एक्सटर्नल इन्वायरमेंट या इंटरनल इन्वायरमेंट के अकॉर्डिंग जो उसमें जो कैरेक्टर्स हैं वह आपका उसमें वेरिएशन लाते हैं, that is a environmental inheritance या फिर नॉन इनहेरिटेबल्स बोलते हैं इसको, ठीक। जॉर्ज जॉन मेंडल, इसको हम लोग क्या बोलेंगे? जॉर्ज जॉन मेंडल, जो कि जेनेटिक्स के क्या है, फादर हैं, ठीक है, जो जेनेटिक्स है उसके फादर हैं, जिसने फर्स्ट स्टडी किया था, ठीक। इसके में देखेंगे हम लोग क्या क्या है। He is the father of genetics. यह जो होते हैं जेनेटिक्स एक ब्रांच है बायोलॉजी की, जिसके फादर कौन है? ग्रेगर जॉन्स मेंडल, ठीक। फादर ऑफ मॉडर्न जेनेटिक्स, ये जो है आपका फादर है, आपका मॉडर्न जो जेनेटिक्स है उसके फादर हैं। Gregor Mendel develop the principles of heredity while studying seven pairs of inherited characters in pea plants. तो इन्होंने किया क्या था, जो आपका ग्रेगर जॉन मेंडल थे उन्होंने हेरिडिटी का जो एक प्रिंसिपल डेवलप किया था और उसमें स्टडी किया कि जो सेवन पेयर्स में जो होता है आपका जो पिया प्लांट, जो मटर के प्लांट्स है, उसमें आपका इनहेरिटेड जो कैरेक्टर्स हैं, सात जो इनहेरिटेड कैरेक्टर हैं उसका स्टडी किया, ठीक है। हेरिडिटी का प्रिंसिपल डेवलप किया और क्या किया उसने, पिया प्लांट के सेवन पेयर्स आपका इनहेरिटेड कैरेक्टर्स का जो है उसने स्टडी किया, ठीक है। और उसके बाद हम लोग देखते हैं कि मेंडल जो एक्सपेरिमेंट था उसमें क्या क्या हुआ, कितने दिनों तक जो है एक्सपेरिमेंट ग्रेगर जॉन मेंडल ने किया। तो ये जो एक्सपेरिमेंट है इन्हें इनहेरिटेड कैरेक्टर का, तो उसको जो है आपका ही conducted experiment on seven years from 1856 to 1863 and gave law of inheritance. तो इसको जो है आपका जो ग्रेगर जॉन मेंडल थे उन्होंने सात साल तक जो है आपका 1856 से 1863 तक जो है एक्सपेरिमेंट को कंडक्ट किया, ठीक। एंड एंड उन्होंने एक ला दिया, ठीक है, लॉ ऑफ inheritance. उसके बाद सात साल एक्सपेरिमेंट के बाद उन्होंने ला दिया आपका लॉ ऑफ inheritance, ठीक।
His approach used pea plant for his experiment due to, उन्होंने पिया प्लांट को ही क्यों जो है आपका इस अपने एक्सपेरिमेंट के लिए जो है आपका अप्रोच किया या फिर उसी को क्यों लिया, ठीक, क्यों यूज़ किया पिया प्लांट को ही, क्यों उसने उन्होंने आपका सात साल तक क्यों स्टडी किया आपका inheritance के लिए, ठीक है, inheritance लॉ के लिए पिया प्लांट को ही क्यों यूज किया। उसके कुछ रीजंस हैं। Poor variety of are availables, तो जो पिया प्लांट्स हैं उसके जो वेराइटीज़ हैं बहुत सारे मिल जाते हैं, ठीक। Pea plants are easy to cultivate, और जो पिया का प्लांट्स है, जो मटर का प्लांट है, उसको आसानी से हम लोग खेती कर सकते हैं, कल्टीवेट कर सकते हैं, इसलिए उन्होंने मटर का प्लांट लिया और वह पुअर वेराइटी होते हैं उसके, ठीक, मतलब बहुत सारे वेराइटी जो है अवेलेबल हो जाते हैं। Life cycle of plant are only few months, अब इसका जो लाइफ साइकिल होता है कुछ ही मंथ का होता है, इसीलिए उसने क्यों लिया, किस कि, आपका पिया प्लांट को ही लिया। So that result can be got early, और उस, और उसका जो रिजल्ट होता है वह अर्ली यानी जल्दी जो है आपका आ जाता है। उसका लाइफ साइकिल जो है बहुत ही शॉर्ट होता है और उसका जो रिजल्ट है वह बहुत ही जल्दी या फिर अर्ली आ जाता है, ठीक। कॉन्ट्रैक्टिंग ट्रेट्स आर ऑब्जर्व, उसके जो कॉन्ट्रेस्टिंग ट्रेट्स थे उ-, उनको उन्होंने ऑब्जर्व किया, ठीक। Flowers are bisexual and normally self pollinated, जो पिया प्लांट्स के फ्लावर्स हैं वो जो है बाइसेक्सुअल होते हैं, ठीक है, उसमें मेल और फीमेल गैमेट दोनों होते हैं, एंड नॉर्मली जो होते हैं वह सेल्फ पॉलिनेटेड होते हैं। क्या होते हैं? सेल्फ पॉलिनेटेड होते हैं उसमें, ठीक है। पॉलिनेशन एक ही फ्लावर के अंतर्गत हो जाता है। Flower can be cross pollinated only manually, जो फ्लावर्स हैं वो क्रॉस पॉलिनेटेड ओनली मैनुअली, ठीक। हाइब्रिड्स आर फर्टाइल्स, जो उसके हाइब्रिड्स हैं वह क्या होंगे? फर्टाइल्स होंगे, ठीक। Poor line breedings, poor line breeding was possible, इसमें जो होता है आपका पुअर लाइन ब्रीडिंग जो है पॉसिबल होते हैं मटर के प्लांट में, इसलिए उन्होंने पिया प्लांट्स को ही अपने एक्सपेरिमेंट में लिया और सेवन ईयर्स तक जो है उन्होंने स्टडी किया, एक्सपेरिमेंट किया, ऑब्जर्व किया और लॉ ऑफ inheritance को दिया, ठीक, जो कि फादर ऑफ मॉडर्न जेनेटिक्स हैं ग्रेगर जॉन मेंडल, ठीक। ट्रेट्स ऑफ प्लांट्स, ट्रेट्स देखें प्लांट्स का तो बेसिकली पिया प्लांट्स का ट्रेट देखें तो उन्होंने इन ट्रेट्स के कारण जो है उनको लिया, ठीक है। उसके कैरेक्टर्स देखा, डोमिनेंट है कि रिसेसिव है, ठीक। तो उसका हाइट देखे तो हाइट जो है आपका एक एक को टॉल लिया, एक जो शॉर्ट था या फिर उसको क्या बोले, क्या बोला उन्होंने, डॉर्फ, ठीक।
सीड शेप देखें तो सीड शेप में एक राउंड था और एक एक क्या लिया, एक क्या उसमें क्या था आपका रिंकल्स था, जिसको उन्होंने रिसेसिव के अंतर्गत लिया, ठीक है। जो टॉल था उसको डोमिनेंट के अंतर्गत। सीड कलर देखें तो जो येलो था डोमिनेंट के अंतर्गत आया, जो रिसेसिव था ग्रीन, ठीक। सीड कोट कलर देखें तो बेसिकली जो आपका ग्रीन था डोमिनेंट के अंतर्गत लिए और जो आपका येलो था रिसेसिव। पोड शेप देखें तो इन्फ्लेटेड था, उनको डोमिनेंट के अंतर्गत लिए या फिर फुल बोल सकते हैं इसको, और जो कॉन्स्ट्रिक्ट था, कॉन्स्ट्रिक्टेड था, जो ड्यूल था उसको रिसेसिव के अंतर्गत। पॉट कलर देखें तो जो ग्रीन था उसको डोमिनेंट और आपका जो येलो था उसको रिसेसिव। फ्लावर पोजीशन देखें तो जो एक्सियल था, जो बीच में था, और उसको हम लोग डोमिनेंट के अंतर्गत लिए, और जो टर्मिनल जो फ्लावर सबसे टॉप में था आपका फ्लावरिंग होता है उसको क्या हम लोग लिए, recessive. That is a traits है पिया प्लांट्स के, ठीक, character dominant and recessive. Drawback of experiment, उसके बाद क्या किए, एक्सपेरिमेंट किए। Applied statistical analysis and mathematical logic for biology problems, large sampling size, large sampling size, ठीक है, confirmations of in inference from experiment on successive generations of test plants proved general rules of inheritance. ये आपका ड्रॉबैक है एक्सपेरिमेंट का, ठीक है, जो कि सैम्पलिंग का साइज लार्ज है, ठीक है। Confirmation of inference experiment on successive generations of test plants proved general rules of inheritance. Inheritance of one gene monohybrid cross. तो उन्होंने जब एक्सपेरिमेंट किया तो सबसे पहले उन्होंने क्या करवाया, एक वन जीन या फिर उसको मोनोहाइब्रिड क्रॉस भी बोलते हैं। inheritance का जब एक्सपेरिमेंट किया तो मोनोहाइब्रिड क्रॉस के अंतर्गत क्या होता है, monohybrid cross different genes are controlling the same character, ठीक है। जो डिफरेंट जीन है वो क्या कर, उसमें क्या होता है, सेम कैरेक्टर जो होते हैं आपका दिखाई देते हैं। Different genes controlling the same character. F one generation में देखें तो हमारा क्या filial one generation, F two में फिलियल टू जनरेशन। इस प्रकार हम इधर डायग्राम में भी देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ डायग्राम दिया गया है जो कि हमारे एक है डोमिनेंट है, ठीक है, जो कैपिटल टी कैपिटल टी है दैट इज अ डोमिनेंट, ठीक, और small T small T that is a recessive. ये क्या है हमारे गैमेट्स हैं, ये क्या है आपका पेरेंट जनरेशन है, ठीक, पेरेंट जनरेशन है। उसके बाद हम एफ वन जनरेशन की बात करें तो एफ वन जनरेशन की बात करें तो यहाँ क्या होगा, Genotypic all are capital T small T, phenotypic all are tall. इसमें हुआ क्या, जब क्रॉस किए गैमेट्स को डोमिनेंट और रिसेसिव को, तो यहाँ से हमारा क्या आया, कैपिटल टी, यहाँ से स्मॉल टी, ठीक, कैपिटल टी स्मॉल टी बन के यहाँ क्या हो गया आपका capital T small T, that is a dominant, क्योंकि यहाँ पे क्या है हमारा कैपिटल टी है, इसीलिए ये क्या होगा, डोमिनेंट होगा, ठीक। मेटिंग करवाए, फिर दोनों का मेटिंग करवाए, जो आपका डोमिनेंट है आपका कैपिटल टी स्मॉल टी, उसका फिर मेटिंग करवाए तो क्या होगा, मेटिंग के बाद जो गेमिट, जो आपका गेमिट बनेगा उसको फिर आपका यहाँ पे capital T small T capital T small T, तो यहाँ से एक कैपिटल टी, यहाँ से एक स्मॉल टी, यहाँ से फिर एक कैपिटल टी, यहाँ से फिर एक स्मॉल टी, इस प्रकार से लेकर क्रॉस करवाए तो रिजल्ट क्या हुआ, यहाँ पे हमारा फर्स्ट है आपका एफ टू जनरेशन में क्या होगा, जीनोटाइप और फिनोटाइप, ठीक है। तो आपका जीनोटाइप था वो कौन से रेशियो में आया, एक one ratio two ratio one, ठीक, मतलब जो कैरेक्टर है वो इस प्रकार से आपका जो कैपिटल टी कैपिटल टी है वहाँ क्या आया एक, यानी वन, ठीक। और आपका जो capital T small T capital T small T आया वो उसका क्या रेशियो, उसका संख्या क्या है, दो है, तो वन रेशियो टू, और जो स्मॉल टी स्मॉल टी है वह कितना आया एक, इसीलिए one ratio two ratio one, ठीक, that is a genotype. Phenotype की बात करें तो टॉल डॉर्फ थ्री रेशियो वन, क्योंकि इसमें क्या है जो टॉल और डॉर्फ है वह क्या है एक ही है, तो three ratio one that is a phenotype F two generation में, ठीक। इस प्रकार से क्या हुआ इसमें मोनोहाइब्रिड का क्या क्या गया है यहाँ पे क्रॉस, ठीक है, मोनोहाइब्रिड क्रॉस, ठीक है ना। डायग्राम है, यहाँ पे इन्फ्रेंस भी दिया हुआ है, इस प्रकार से हम समझ सकते हैं, ठीक। एफ टू जनरेशन यहाँ पे दिया गया है, ठीक। एफ टू जनरेशन में क्या है आपका one by fourth were dwarf, three by fourth tall, identical to parents, ठीक है। जो ड्वार्फ है वह आपका क्या, आपका क्या फोर में वन ही आया, लेकिन जो टॉल था वह आपका फोर में थ्री जो था वह क्या आया, टॉल ही आया, that is identical of parents. Mendel proposed something is stably being passed to next generation through gametes factor gene, ठीक।
इसमें क्या हुआ, स्टेबली जो होता है आपका पास दो जनरेशन टू जनरेशन जो पास हुआ गैमेट्स, वह क्या हुआ, उसके फैक्टर्स क्या हैं, जीन, जीन के कारण ही जो होते हैं एक, एक जनरेशन दूसरी जनरेशन में क्या होते हैं, ट्रांसफर हुए, ठीक। Gene factors, unit of inheritance contains the information required to express particular traits. Gene या फिर फैक्टर जो होता है एक inheritance का यूनिट होता है, जिसके अंतर्गत जो होता है इंफॉर्मेशन का जो कंटेंट होता है उसको एक्सप्रेस करता है पर्टिकुलर ट्रेट में, ठीक। Gene which code for pair of contrasting traits, gene which code, gene का एक स्पेसिफिक कोड होता है पेयर में जो कि कॉन्ट्रास्टिंग ट्रेट दर्शाता है, दैट इज अ एलील्स, ठीक। अल्फाबेटिकल सिंबल्स में यूज़ किया जाता है इसमें। टी जो है आपका टॉल होता है और जो आपका कैपिटल टी जो होता है टॉल होता है और स्मॉल टी जो होता है इसको ड्वार्फ या फिर शॉर्ट बोल सकते हैं, ठीक। पुनेट स्क्वायर, पुनेट स्क्वायर क्या होता है? पुनेट स्क्वायर जो होता है एक बॉक्स, स्ट्रक्चरल बॉक्स होता है जिसके अंतर्गत जो है गैमेट्स को जो है आपका रो और कॉलम में, रो और कॉलम के ऊपर लिखा जाता है और इसको सिंपल मैथमेटिकली फॉर्म में जो है इसको अरेंज किया जाता है, ठीक। यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं it is a graphical represent to calculate the probability of all possible genotypes of an organisms in a genetic cross. हम लोग किसी गैमेट्स का जेनेटिक क्रॉस कराते हैं तो एक ग्रा-, ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन को ही क्या बोलते हैं हम लोग, पुनेट स्क्वायर, ठीक है, जिसके अंतर्गत हम लोग क्या कैलकुलेट करते हैं, प्रोबेबिलिटी, पॉसिबल जीनोटाइप जो होती है उसकी प्रोबेबिलिटी यानी संभावना को जो होता है उसमें क्या किया जाता है, उसको कैलकुलेट किया जाता है, ठीक। कोई भी ऑर्गेनिज्म का जो जेनेटिक करा, जेनेटिक क्रॉस करा के उसमें जो है आपका पॉसिबल जीनोटाइप की प्रोबेबिलिटी को कैलकुलेट किया जाता है ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन के द्वारा, that is a Punnett square, ठीक। It was given a Reginald C. Self pollination 50%, F two generation की बात करें तो यहाँ आपका थ्री बाई फोर्थ टाल होगा और वन बाई फोर्थ ड्वार्फ होगा, ठीक, दैट इज अ फिनोटाइपिकली, ठीक। रेशियो इस प्रकार से होगा, one by four ratio, one by two ratio, one by four ratio of capital dominant, capital T capital T dominant, capital T cap small T recessive, small T small T, that is a genotype, ठीक।
इसमें हम लोग देख सकते हैं which implies that among that cross 25% dominant capital T capital T tall plants होंगे, 50% is dominant capital T small t tall plants होंगे and 25% small t small t recessive dwarf plants होंगे, ठीक। That is so, so thereby we get the genotypic ratio is 1 ratio 2 ratio 1. Example capital T capital T ratio capital T small L T ratio small t small t, यानी dominant dominant recessive, that is इसका रेशियो है यहाँ, ठीक। टेस्ट क्रॉस, टेस्ट क्रॉस क्या, क्या कैसे होता है, इसको कैसे किया जाता है, ठीक है, इसको हम लोग जो है नेक्स्ट क्लास में अच्छे से देखेंगे, ठीक।